इस वीडियो में हम लोग जानेंगे GOVERNMENT OF INDIA ACT 1919 के बारे में, 1919 वाला जो GOVERNMENT OF INDIA ACT था उसके बारे में हम लोग जानेंगे कि ये एक्ट क्यों आया था, इसका क्या कारण था आने का, रिजर्व लिस्ट और ट्रांसफर लिस्ट क्या होते हैं और इस एक्ट के अलग-अलग प्रोविजंस क्या-क्या थे। ये वीडियो अगर आपने पूरा देख लिया तो आपको GOVERNMENT OF INDIA ACT 1919 के बारे में काफ़ी क्लैरिटी आ जाएगा और शायद सारे क्वेश्चंस का जवाब मिल जाएगा। तो ये वाला एक्ट जो था वो ब्रिटिश के पार्लियामेंट, ब्रिटेन के पार्लियामेंट ने, यूनाइटेड किंगडम के पार्लियामेंट ने पास किया था। इस एक्ट का मेन काम ये था कि भारत में जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है उसमें भारतीयों का पार्टिसिपेशन को, भारतीयों का आ, क्या बोल सकते हैं उसको, आ, भारतीयों का जो पार्टिसिपेशन है, पार्टिसिपेशन का हिंदी नहीं आ रहा है, आएगा तो कमेंट में बता देना। तो पार्टिसिपेशन जो है उसको बढ़ाने, कैसे बढ़ाया जाए उसके बारे में ये एक्ट मेनली बेस्ड था secretary of state for India Edwin Montagu और जो वाइस चेयरमैन Viceroy थे चेम्सफोर्ड, यानी कि मॉन्टेगू चेम्सफोर्ड के उनके जो रिपोर्ट था उसके ऊपर ये एक्ट मेनली बेस्ड था। इसलिए इस एक्ट को मॉन्टेगू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स भी कहा जाता है। ये एक्ट ने 10 साल कवर किया, 1919 से लेके 1929 तक। क्यों? क्योंकि कहा गया था कि 10 साल के बाद साइमन कमीशन आएगा और साइमन कमीशन ये रिव्यू करेगा कि क्या भारतीय को अब कॉन्स्टिट्यूशनली और ज़्यादा जिम्मेदारी दिया जाए या नहीं दिया जाए। ठीक है, इस एक्ट को रॉयल एसेंट यानी कि क्राउन के तरफ से अप्रूवल मिला था 23 दिसंबर 1919 को। इस एक्ट के थ्रू दो तरह का गवर्नमेंट का बात किया गया था, यानी कि डुअल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट का बात किया गया था। कहाँ पर? मेजर प्रोविंसेस में, यानी Bengal, Madras, north west province है ना, इन सब जगह पर जो है वो डुअल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट का बात किया गया था। ऐसे प्रोविंस में कुछ ऐसे एरियाज होंगे गवर्नमेंट का जो कि ट्रांसफर्ड लिस्ट में आएँगे, ठीक है, जिसमें गवर्नमेंट और मिनिस्टर आंसरेबल होगा प्रोविंशियल काउंसिल का। एग्जाम्पल के तौर पे देखो, म्यूनिसिपैलिटी जो होगा, हो सकता है कि वो प्रोविंशियल ऐसा ट्रांसफर लिस्ट में आएगा जिसमें कि जो गवर्नमेंट है, मिनिस्टर जो है वो प्रोविंशियल काउंसिल को आंसर्स देंगे। और दूसरा लिस्ट था, और जैसे कि सॉरी ट्रांसफ़र लिस्ट में जो मेन मेन सब्जेक्ट था वो था एग्रीकल्चर, लोकल गवर्नमेंट है ना, म्यूनिसिपैलिटी जो मैंने बोला, हेल्थ, एजुकेशन, इन सब में जो है वो प्रोविंशियल काउंसिल का हाथ काफ़ी ज़्यादा था। प्रोविंशियल काउंसिल्स के मिनिस्टर्स इस पर रूल करते थे। इन सब चीज़ों में वो लोग पैसे कैसे खर्चा होगा, कहाँ पे खर्चा होगा, ये सब डिसीजन वो सब लेते थे। उसके बाद जो दूसरा एरिया ऑफ गवर्नमेंट है उसको दिया गया रिजर्व लिस्ट, और ये मेनली Viceroy के अंडर काम करता था।
रिजर्व लिस्ट में क्या आता था? तो फॉरेन अफेयर्स। फॉरेन अफेयर्स कैसे चलेगा, इसका डिसीजन Viceroy of India लेंगे। फिर डिफेंस कैसा होगा भारत में, यानी कि क्या कौन सा आर्म्स खरीदना चाहिए, कौन सा नेवी में कौन सा वेसल्स लिया जाएगा, ये सब का डिसीजन Viceroy लेंगे। कम्युनिकेशन कैसा चलेगा, ये सब का डिसीजन Viceroy लेंगे। इस एक्ट के थ्रू इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल को बड़ा किया गया और उसमें थोड़ा बहुत रिफॉर्म लाया गया। इसमें अब दो तरह का लेजिस्लेचर हो गया था, एक हो गया था हायर, एक हो गया था लोअर, ठीक है। लोअर हाउस में 145 मेंबर्स थे, ठीक है, जिसमें से 104 इलेक्टेड थे और 41 नॉमिनेटेड थे। और सारे जो नॉमिनेटेड मेंबर्स थे उनका तीन साल का टेन्योर होता था, यानी कि तीन साल के बाद वो रिटायरमेंट ले लेते थे। वहीं अपर हाउस, जैसे अभी हमारा राज्यसभा है, काउंसिल ऑफ स्टेट, उसमें चौंतीस ऐसे मेंबर होते थे जिनको इलेक्ट किया जाता था और 26 मेंबर्स को आ, जो है वो नॉमिनेट किया जाता था। 26 मेंबर्स जो नॉमिनेट होते थे उनको पाँच साल का टेन्योर मिलता था। इस एक्ट में एक प्रियम्बल था। इस प्रियम्बल में ये कहा गया कि ब्रिटिश गवर्नमेंट का ये जिम्मेदारी है, ये ऑब्जेक्टिव है कि भारत में धीरे धीरे करके रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट को लाया जाए, ठीक है। डायआर्की यानी कि डुअल गवर्नमेंट इस एक्ट के थ्रू आया था प्रोविंशियल लेवल पे। डुअल गवर्नमेंट जैसे हमने बताया कि एक जो है वो मतलब डुअल यानी कि दो, ठीक है, डायआर्की यानी कि दो, दो टाइप का गवर्नमेंट। एक टाइप का गवर्नमेंट में क्या होगा, जो गवर्नमेंट है वो अकाउंटेबल होंगे, और दूसरा टाइप का गवर्नमेंट में क्या होगा, जो मिनिस्टर्स हैं वो अकाउंटेबल नहीं होंगे, यानी कि वो जवाबदेह नहीं होंगे। प्रोविंशियल गवर्नमेंट में जैसे हमने बताया दो तरह का था, एक रिजर्व था, एक ट्रांसफ़र था। रिजर्व जो है वो अपना ब्रिटिश गवर्नर या फिर अपना Viceroy के द्वारा जो है वो कंट्रोल होता था, और ट्रांसफ़र जो है मिनिस्टर्स के द्वारा कंट्रोल किया जाता था। अब इस एक्ट के थ्रू सेंट्रल और प्रोविंशियल सब्जेक्ट्स में क्लासिफिकेशन किया गया। इनकम टैक्स जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट का सोर्स था, सोर्स ऑफ इनकम था, यानी कि सोर्स ऑफ रेवेन्यू था, और वैसा ही रहा। लेकिन बंगाल और बॉम्बे प्रेसिडेंसी में क्या किया गया कि जितना भी इनकम टैक्स आएगा उसका पच्चीस फीसदी इनकम टैक्स, यानी कि उस रीजन से जितना भी इनकम टैक्स आएगा उसका पच्चीस परसेंट जो है वो बंगाल और बॉम्बे के लिए जाएगा। कोई भी बिल, यानी कि जब प्रोविंशियल प्रोविंशियल काउंसिल में कोई भी बिल अगर पास किया गया तो जब तक Viceroy उस पर अपना सहमति नहीं बना दें, यानी कि सहमति नहीं दे दें, तब तक वो बिल को एक्ट नहीं माना जाएगा, ठीक है, यानी कि वो बिल पास नहीं किया जाएगा। जैसे अभी भारत में देखो कोई भी बिल अगर आता है तो जब तक कि प्रेसिडेंट उस पर अपना सहमति नहीं दे दें तब तक वो एक्ट नहीं बन बन सकता, ठीक है। हालांकि Viceroy अपने मन से कोई भी बिल ला सकते थे और इसमें लेजिस्लेचर चाहे या ना चाहे उनको वो बिल जो है वो पास करना होता था या फिर वो बिल जो है वो लागू हो जाता था।
उसके बाद जैसे हमने पहले डिस्कस किया कि 145 मेंबर्स होता था, जो कि तीन साल का टर्म में होता था। लोकसभा जैसे है ना, आज का लोकसभा पाँच साल का है, लेकिन उस टाइम पे 145 मेंबर्स जो है वो लोकसभा में होते थे, तीन तीन साल का सबका टर्म होता था। और राज्यसभा में साठ मेंबर्स होते थे, जिसमें कि क्या था, चौंतीस जो है वो इलेक्टेड, छब्बीस जो है वो नॉमिनेटेड, और ये सारे पाँच साठ जो मेंबर्स थे वो पाँच पाँच साल के लिए काम करते थे। इस एक्ट का और प्रोविजंस के बारे में अगर बात करें तो इसमें पहली बार पब्लिक सर्विस कमीशन का बात किया गया कि भारत में पब्लिक सर्विस कमीशन होगा, जिसमें कि सिविल सर्विस में जाने वाले बच्चों का, कैंडिडेट्स का सिलेक्शन किया जाएगा एक एक इक्वल प्रक्रिया के तहत, ठीक है। इस एक्ट के थ्रू एक और प्रोविज़न लाया गया कि एक स्टैट्यूटरी कमिटी होगा। इस एक्ट के 10 साल बाद, यानी जो साइमन कमीशन आने वाला था वो एक्चुअल में 1929 में आता, ठीक है, लेकिन ये 1927 में ही आ गया। इसके पीछे भी कहानी है। तो ये जो है वो साइमन कमीशन का बात किया गया कि 10 साल के बाद एक कमीशन बैठाया जाएगा और ये कमीशन जो है वो पता करेगा कि क्या भारत में और कॉन्स्टिट्यूशनल संवैधानिक रिफॉर्म्स किया जाए या नहीं किया जाए। हालांकि दो साल पहले ही यानी साइमन कमीशन 1927 में ही लागू कर दिया गया और उसको एस्टेब्लिशमेंट कर दिया गया। इस एक्ट के थ्रू जो कम्युनल रिप्रेजेंटेशन था उसको और बढ़ा दिया गया। अब क्या किया गया, पहले 1909 वाला एक्ट में क्या था, हिंदू और मुस्लिम यानी कि जनरल और मुस्लिम के नाम पर था, लेकिन इस एक्ट में क्या किया गया, सिख, यूरोपियन, एंग्लो इंडियन को भी अलग-अलग रिप्रेजेंटेशन दिया गया। राइट टू वोट यानी कि फ्रेंचाइज जो है उसको थोड़ा सा बढ़ाया गया और ये बोला गया गवर्नमेंट के द्वारा कि एक लिमिटेड नंबर, यानी कि मान लो कि कोई साल में हज़ार रुपीज़ टैक्स देता है तो गवर्नमेंट कही कि जो आदमी या जो फैमिली हज़ार रुपए साल भर में टैक्स देता होगा उसको वोट करने का अधिकार मिलेगा। तो इस प्रकार से कह सकते हैं कि जो वोटिंग का अधिकार है वो थोड़ा बहुत बढ़ा दिया गया। इस प्रकार से हम लोग ये भी कह सकते हैं कि ये जो Government of India Act था इसने थोड़ा बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटी भारतीयों पर बढ़ाया, थोड़ा सा बढ़ाया ज़रूर। सिविल सर्विसेज में भारतीयों की आ, जो तादाद थी वो बढ़ाने में काफ़ी ज़्यादा मदद किया। भारत का इंडियन फेडरलिज्म जो आज हम देखते हैं प्रोविंशियल और सेंट्रल, उसके लिए ये थोड़ा बहुत ग्राउंड प्रिपेयर कर दिया गया था, है ना। उसके बाद ये भी बताया गया था इसमें कि कैसे जो रिवेन्यू है उसको डिस्ट्रीब्यूट किया जाए, कैसे जनरल एडमिनिस्ट्रेशन को जो रोज़मर्रे की प्रशासनिक तंत्र है उसको कैसे प्रांत और केंद्र में उसको डिफाइन किया जाए, उसको डिस उसको जो है डिफ्रेंशिएट किया जाए। साथ ही साथ इस एक्ट के थ्रू थोड़ा बहुत तो आप कह सकते हैं कि रिस्पॉन्सिबिलिटी इंडियंस पे बढ़ाया गया। हालांकि हर बार की भांति इस बार भी Indian Council, Indian National Congress ने इस एक्ट को रिजेक्ट कर दिया, लेकिन कोई कोई लीडर ऐसे थे जिन्होंने इस एक्ट को थोड़ा बहुत गवर्नमेंट के साथ कोऑपरेट किया, जैसे कि एनी बेसेंट हो गए, जी एस खापर्डे हो गए, बिपिन चंद्र पाल हो गए, सुरेंद्रनाथ बनर्जी हो गया, तेज तेज बहादुर सप्रू हो गया। इन्होंने इस एक्ट को एक्सेप्ट किया और कहा कि चलो कुछ तो किया गवर्नमेंट गवर्नमेंट ने कुछ तो एक्ट में अच्छा लाया। क्योंकि देखा जाए तो 1909 यानी मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म्स के बाद ये वाला एक्ट जो आया था, ये मॉर्ले मिंटो से थोड़ा सा ज़्यादा बेहतर था और लोगों को यानी भारतीयों को ज़्यादा ज़िम्मेदारी ये देने का बात करता था। तो ये सब जो लीडर्स हुए, एनी बेसेंट, जी एस खरपाडे, है ना, बिपिन चंद्र पाल, सुरेंद्र नाथ बनर्जी, तेज बहादुर सप्रू, इन्होंने बोला कि ये एक्ट सही है, हम इसका सम्मान करते हैं, इसको एक्सेप्ट करते हैं। लेकिन चूंकि इंडियन नेशनल कांग्रेस ने इस एक्ट को रिजेक्ट कर दिया था, इसलिए इन लीडर्स ने कांग्रेस छोड़ दी, ठीक है, मतभेद के कारण। तो इस प्रकार से हम लोग देखते हैं GOVERNMENT OF INDIA ACT 1919 Indian polity में काफ़ी बड़ा एक काफ़ी बड़ा एक तरह से कह सकते हो आपकी ये इज्जत रखता है, है ना। 1935 का जो एक्ट था वो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट था इंडियन पॉलिटी में भारत के लिए, ब्रिटिश इंडिया का बात कर, अगर करें तो, और उसके बाद 1919 का एक्ट था, तो इसलिए ये एक्ट काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट बन जाता है। इस वीडियो में बस इतना ही। I hope कि आपको ये वीडियो अच्छी तरीके से समझ में आया हो, थोड़ा बहुत जो आपको कॉन्सेप्ट होगा वो ज़्यादा क्लियर हो गया हो। अगर कोई भी क्वेश्चन पूछना है तो आप पूछ सकते हैं, कुछ भी कोई भी क्वेश्चन पूछना है तो इस टॉपिक से रिलेटेड। एंड अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो आप इसको लाइक करो, दोस्तों के साथ शेयर करो, कुछ भी पूछना है तो कमेंट करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you very much.